हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपसे ये स्टॉक के फ्लावर्स के बारे में बात करूँगी। देखिए ये डॉग फ्लावर जैसे, स्नैपड्रैगन जैसे ही लगते हैं देखने में, लेकिन ये अलग होते हैं और बड़े खूबसूरत होते हैं और वाइब्रेंट होता है। इनका कलर बड़ा डार्क होता है। ये येलो और ये dark pink colour, white colour और पर्पल कलर में ज़्यादा आते हैं। ये dark purple, light purple, light pink, dark pink इनमें ज़्यादा आते हैं। और इनका इन्फ्लोरेसेंस देखिए कितना थिक और सुंदर होता है। ये जो है वो ब्रेसिकेसी फैमिली को बिलोंग करते हैं, जिसको ये हमारे कैबेज वगैरह या रेडिश हैं ये बिलोंग करते हैं, उसको बिलोंग करते हैं ये। <clears throat> और इन्फ्लोरेसेंस देखिए कितना खूबसूरत है इनका। और ये जो प्लांट है ये जैसे मैं आपको विंटर में प्लांट्स दिखा रही हूँ तो ये विंटर एनुअल प्लांट है, लेकिन <clears throat> जिन इलाकों में मॉडरेट सी ठंड पड़ती है वहाँ पर ये पूरा साल भी चल जाता है। लेकिन ये है एनुअल प्लांट ही, क्योंकि इसको जो है वो फ्लावरिंग करने के लिए फुल डे धूप चाहिए, लेकिन <clears throat> इसको आ, मतलब ठंड भी चाहिए, इसलिए ये आ, सर्दियों में उगता है हमारे यहाँ। और एक और स्पेशल बात है कि जब इनकी सीडलिंग स्टेज होती है, बीज उगा के जब सीडलिंग की जो स्टेज होती है ना, उस स्टेज में इनको कोल्ड ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। मतलब उस स्टेज में इनको रात की ठंडक चाहिए होती है, रात का लो टेम्परेचर चाहिए होता है। तो इसलिए ये क्या होता है कि जो सीडलिंग्स हमें ग्रीन हाउस में अवेलेबल होते हैं या ठंडी जगहों से, पहाड़ी जगहों से आते हैं, उधर नैनीताल वगैरह से आते हैं, तो वो उन वहाँ पे टेम्परेचर जल्दी लो चला जाता है ना, तो वो कोल्ड ट्रीटमेंट हुए हुए सीडलिंग्स आते हैं या पौधे आते हैं, तो उनमें फ्लावरिंग ज़्यादा। कोल्ड ट्रीटमेंट का मतलब उनको कुछ दिन के लिए जब वो डेवलप हो रहे होते हैं सीडलिंग, उनको लो टेम्परेचर मिलता है क्योंकि वहाँ पे टेम्परेचर कम होता है, या फिर artificially low temperature green houses में दे के इनको तैयार करते हैं तो वो जल्दी लगते हैं। अगर हम लोग, जैसे मैं राजस्थान से वीडियो बना रही हूँ, तो अगर मैं इनके सीडलिंग लगाऊँ तो जब तक उनको वो कोल्ड ट्रीटमेंट नहीं मिलेगा, मतलब जब तक ठंड नहीं हो जाएगी जनवरी की, तब वो बड़े होंगे, फिर उनमें फ्लावरिंग होगी, तो वो लेट हो जाता है। इसलिए नर्सरी से इनके सीडलिंग्स ले आओ या छोटे थोड़े से बड़े पौधे ले आओ, क्योंकि वो कोल्ड ट्रीटमेंट किए हुए होते हैं। एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी है, कई लोग मुझे पूछते हैं कि आप बीज से क्यों नहीं उगाते हो, तो ये विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स में एक रीज़न ये भी होता है कि हम वो जो वहाँ से आते हैं वो ऑलरेडी ठंड में उगे हुए पौधे आते हैं, तो वो हमारे यहाँ फ्लावरिंग करते हैं। अगर हम यहाँ लगाएं, हमारे यहाँ तो जो ठंड का टेन्योर है वो बहुत कम होता है, बहुत कम टाइम के लिए ठंड होती है, एक महीना पड़ेगी अच्छी सी जो ठंड होती है, तो फिर फ्लावरिंग अच्छी हो ही नहीं पाती है। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि हमें नर्सरी से पौध ले लेनी चाहिए या थोड़ा बड़ा पौधा।
अब हम इसकी सॉइल रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो इसको हल्की सी एसिडिक सॉइल पसंद है और वेल ड्रेन्ड सॉइल होनी चाहिए इसकी। और जैसे देखिए फ्लावरिंग हैवी होती है इसमें तो इसकी सॉइल एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा रिवर सैंड और डेढ़ हिस्सा खाद मिलाएँ इसमें और एक दो मुट्ठी नीम की खली मिला दें और एक चम्मच या आधा चम्मच फंजीसाइड पाउडर मिला दें जब इसकी मिट्टी को आप तैयार करें। और हाँ, एक मुट्ठी जैसे मैं नौ इंच के गमलों में लगाती हूँ तो उसमें एक मुट्ठी बोन मिल भी डाल दें। बोन मिल में जो फॉस्फोरस और कैल्शियम होता है वो प्लांट्स के लिए बहुत अच्छा होता है। अच्छा, इसकी कई वैरायटीज़ आती हैं, डॉर्फ वैरायटी, थोड़ी लंबी वैरायटी। और ये देखिए मेरे पास भी जो है इनमें आपको ये दोनों अलग वैरायटी दिख रही हैं। ये वाइट देखिए वैसे अच्छी तरह देखें तो मुझे तो लगता है ये पिंक वाली अलग है, वाइट वाली थोड़ी कॉम्पैक्ट है उससे अलग है, और वो जो आ, ये पर्पल वाली जो है वो <clears throat> ज़्यादा मतलब दूर दूर हैं और उसके फ्लावर्स जो हैं वो इतने घने नहीं हैं, मल्टी वर्ल्ड नहीं है जो पर्पल वाले हैं उसमें छोट मतलब कम पत्तियाँ हैं उनके फ्लावर्स में। और इसमें देखिए ये पिंक वाले में इसमें बहुत ज़्यादा देखिए अच्छी तरह से और शेड कितना प्यारा है। अच्छा, इनके जो <clears throat> फ्लावर्स होते हैं उसमें हल्की सी फ्रेगरेंस भी होती है। कई कई वैरायटीज़ ऐसी होती हैं उनमें रात के टाइम फ्रेगरेंस आती है। अच्छा, और एक चीज़ कि ये जो वैरायटीज़ होती हैं इनमें सीड्स भी अलग-अलग तरह के होते हैं। ये जो पर्पल वाली वैरायटी है ना, ये वाली, इसमें लंबी लंबी फलियां सी लगती हैं। जैसे आपके मूली के पौधा कभी आपने लगाया हो या सरसों का पौधा कभी लगाया हो तो उसमें जैसी पतली पतली फलियां होती हैं ना, जिसके अंदर सरसों के बीज होते हैं, तो इसके बीज की जो फलियां हैं वो भी फलियां आती हैं। मैंने बहुत सारी फलियां अभी तोड़ दी, खूब सारी फलियां आ गई थी, मैं दो दिन नहीं देखा मैंने, तो फिर बीज बनने शुरू हो जाते तो फ्लावरिंग, इसीलिए इसमें फ्लावरिंग कम भी हो गई, बीज बनने शुरू हो गए थे, बहुत सारी फलियां आ गई थी, तो मैंने फिर वो फलियां हटाई हैं। लेकिन ये जो पिंक वाली वैरायटी है और वाइट वाली वैरायटी है, इनमें फलियां नहीं आती हैं, इनके बीज जो है वो मुझे ढंग से मिलते नहीं हैं, तो इनके मैं फ्लावर ही रख के सुखाने की कोशिश करती हूँ। लेकिन इसमें मुझे आ, आ, मतलब पक्की तरह से मुझे बीज इनमें दिखे नहीं। अगर आप में से किसी को दिखते हो तो मुझे बताइएगा। मैं तो इसका फ्लावर ही तोड़ के रख लेती हूँ अगर मुझे बीज कलेक्ट करने हो। लेकिन उस पर्पल वाले में बहुत अच्छी तरह फलियाँ आती हैं। अच्छा, फिर जैसे मैंने कहा धूप, तो इसको फुल डे धूप मिले तो अच्छा है, चार पाँच घंटे की धूप मिल जाए, बहुत ज़्यादा बारह बारह घंटे की भी नहीं मिले, हाँ पाँच छः घंटे की धूप मिल जाए तो ये पौधा, क्या होता है कि बहुत ज़्यादा पूरा सुबह से लेकर शाम तक बारह घंटे की धूप मिलती है ना पौधे को, तो फ्लावरिंग तो हो जाती है, फिर वो फूल जो फ्लावर्स हैं ना वो बर्न होने लग जाते हैं, प्लांट बर्न होने लग जाता है। इसलिए जितने भी सर्दी के प्लांट्स हैं मैक्सिमम पाँच छः घंटे की धूप इनके लिए बहुत होती है।
और मिट्टी को मॉइस्ट रखिए। मेरी वाली ये पर्पल वाली पिंक वाली है, इसकी मिट्टी थोड़ी सी ऊपर से सूखी हुई है, लेकिन जब उसको छेड़ते हैं उंगली से तो नीचे थोड़ी सी मॉइस्ट है। तो मिट्टी को मॉइस्ट रखिए आप, इतना सूखने मत दें जितना मेरे ये पिंक वाले का सूखा हुआ है। इसको मैं अभी पानी दूंगी, इसकी मिट्टी ज़्यादा सूख गई है। और कई बार क्या होता है, छोटा गमला है तो इसका ड्रेनेज होल में से ज़्यादा पानी निकल जाता है, अच्छा बहुत ड्रेनेज होता है तो भी मिट्टी उसको रोज़ पानी की ज़रूरत होती है। जिनमें थोड़ा सा पानी होल्ड होता है हल्का सा, उनको एक दिन ठहर के भी पानी दे देते हैं तो चलता है। ये किसी किसी गमले में पानी ज़्यादा निकल जाता है तो वो सूखने लग जाता है। तो मिट्टी इसकी थोड़ी मॉइस्ट ही रखें, बहुत ज़्यादा सूखने नहीं दें। कोई भी फ्लावरिंग प्लांट हो, उसकी जब उसमें फ्लावर आ रहे होते हैं तो मिट्टी सूखनी नहीं चाहिए। सूखने से फ्लावर सूखने लग जाते हैं और आपका पौधे में फ्लावर ख़त्म हो जाते हैं। तो ये ध्यान रखिए। और फर्टिलाइज़र हर दस दिन में, जैसे मैं बाकी पौधों को देती हूँ, लिक्विड फर्टिलाइज़र दें। वो ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइज़र भी हो सकता है और केमिकल। केमिकल बनाने के लिए एक लीटर पानी में एक चम्मच डीएपी और एक चम्मच पोटाश को डिज़ोल्व करिए और वो पानी जितना आपके पौधे को चाहिए। जैसे मैं ये बारह इंच के गमले हैं, इनमें एक एक कप देती हूँ लिक्विड फर्टिलाइज़र, चाहे वो ऑर्गेनिक हो और चाहे वो केमिकल जैसे डीएपी का बनाती हूँ मैं वो हो। वैसे मैं ऑर्गेनिक ही देती हूँ, जो मैं ड्रम में बना के रखती हूँ खाद वगैरह में, तो वो हर दस दिन में मैं इनमें एक एक कप दे देती हूँ, जो चाय का कप होता है नौ इंच के गमलों में। और जो बारह इंच के गमले हैं उनमें बारह एक गिलास के करीब दे देती हूँ। बहुत ज़्यादा भी नहीं देना चाहिए कि वो ड्रेनेज होल में से सारा खाद आपका लिक्विड निकल जाए, फिर वो वेस्ट हो जाता है अगर वो पूरा जो है वो निकल जाता है। तो ये ध्यान दे के आप दिया करें। मिट्टी अच्छी रहनी चाहिए, टेक्सचर उसका, और <clears throat> moist रहनी चाहिए। तो उससे क्या होता है कि पौधे में मिट्टी जब पानी को बहुत ज़्यादा होल्ड नहीं, मिट्टी थोड़ा सा पानी होल्ड करे और वो होल्डिंग कैपेसिटी जो खाद हम मिलाते हैं ना, डेढ़ हिस्सा या एक हिस्सा पौधों में, वो जो खाद है ना वो वाटर होल्डिंग का भी काम करती है। बिल्कुल अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ वाटर को खाद होल्ड करती है जो हमारे पौधों को चाहिए। इसलिए हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर हम सही अमाउंट में खाद गमले में डाल देते हैं ना, खाली मिट्टी में नहीं लगाते हैं, जैसे मैं बनाती हूँ एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा खाद और एक हिस्सा रिवर सैंड मिला के, तो उसमें वो जो खाद, ये जो स्पेंट फ्लावर्स होते हैं ना, जो फ्लावर्स मुरझा जाते हैं, उनको आप साथ के साथ हटाते रहें। और जब सारा इन्फ्लोरेसेंस, ये पूरी एक डंडी जिसमें खूब सारे फ्लावर लगे हैं, इसके सारे फूल मुरझा जाएं तो इस डंडी को बेस से काटते हैं आप, जहाँ से ये शुरू होती है, तो उससे नई नई जो हैं वो डंडियाँ स्टॉक्स निकलेंगे, उनमें फ्लावर्स लगेंगे। ये काम आप साथ के साथ करते रहें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.